हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो माई यूट्यूब चैनल सैवे इस प्लॉट आज मैं आपको चावल के आटे से फेस मास्क बनाना सिखा होगी जो हमारे गर्मियों के लिए बहुत अच्छा है आजकर जैसे गर्मिया पड़ रहे हैं और इसे ओईली स्किन काफी हो जाती है और सन बन हो जाता है चलो मैं बनाना सिखाती हूँ आपको फेस मास्क सबसे पहले हमें चाहिए दो चम्मच चावल का आटा जो आप घर पे ही ग्राइंडर में इसको पीश सकती है और एक चम्मच तमाटर का जूस इसको हमें इसमें डाल देना है और मेस कर देना है चावल का जो आटा होता है वो हमें सन बन और एकमे पिंपल की से दूर करता है इसकिन को टाइट करता है और जो तमाटर का जूस है वो भी हमें सन बन से बचाता है और स्किन को टाइट करता है और हमें एक चम्मा चाहिए शहर शहर हमारे समर्ज के लिए बहुत अच्छा है यह स्किन को जमकदार बनाता है इन सबको मिक्स करके एक पेस्ट बना लेना है और 10 से 15 मिनिट तक अपने फेस में लगा लेना है और उसके बाद ठंडे ठंडे पानी से अपने फेस को साफ कर लेना है यह गर्णियों के लिए फेस पैक बहुत अच्छा है और इससे आपको एकमे, पिम्पल्स, ओईली स्किन से बचाओ है अगर आपको यह पेस्ट थोड़ा गाड़ा लगता है तो इसमें हम गुलाब जल भी डाल सकते हैं गुलाब जल जो हमारे चेहरे को थोड़ा सा ठंड़क पहुचाता है और स्किन को भी ग्लो करता है इसमें थोड़ा सा हम चावल का आटा और डाल देंगे क्योंकि यह थोड़ा सा पतला हो गया है हमको इसको थोड़ा थिक पेस्ट बनाना है तो यह हमारा फेस मास्क प्यार है आग इसको अपनी फेस में अपलाई कर लेना और 10 से 15 मिनट तक रखके इसके बाद थंड़े पानी से चेहरा दो लेना है अगर फ्रेंड्स आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब ने कर रहा है तो प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए और बेल का बटन भी प्रेस करना जिससे मेरे नए नए वीडियो आपको देखने को मिल जाए थैंक्यू फ्रेंड्स